मुस्लिमान इस पपरफुल काफर के बच्चों में और मुस्लिमान के बच्चों में बहुत फरक होता है जब से तलवार छोड़ी है तो हम काफर एवी हो गया आप लोगों पर काफर को मारते रहो तो काफर ठीक रहते हैं अपनी पकात में रहते हैं आप मानो या ना मानो एक बात बिल्कुल सत्त है कि 90% पाकिस्तानी हिंदुस्तान और हिंदूों से नफरत को भी नफरत हो जाए इतनी नफरत करता है इसलिए तो आज पाकिस्तान में 1947 में जो 28% हिंदू थे आज घट के 1.5% रहे गए आप खुद सोचे जब ऐसी जहनियत के लोगों को यह पता चले यूए के अंदर एक भारती मंदिर बन रहा है वो भी भारत सरकार यूए सरकार की देख रहेक में वो मंदिर बन रहा है और उसकी निव डाली गई यह भी यह खबर जब पाकिस्तान पहुचेगी तो पाकिस्ता में क्या बलबला मचेगा सोचिए और इसी बलबलेगा आपको रहता है इंतिजार तो चलते पाकिस्तान दुबाई के अंदर हिंदू का एक मंदिर बनाए गया है जिसके अंदर तकरीबं 13 के करीब देवी देवताओं की मूर्तियां रखी गई है और हिंदू को टर्ब्यू चैसे पैसा आजाने के बाद इसनान अपनी खुआश्याष आपनी जिंदगी के जो अपनी जिंदगी है न उसके रैंसेन को चेंज करता जाए और बंदा अपनी जो सिस लाइन पे चल रहा है उस लाइन से आगे पीची हो जाए अच्छा नहीं है लाइन है यह दिन-इस्ल तुम असलि मुसल्मान नी हो तुम कन्विटेड मुसल्मान भाई एक ने तो माना गम से गम नरहाँ अपने जो जिन्दगी ती दीन इसलाम की जो हमने उनकी कापी की उन्होंने हमको दीन दीन सिंखाया था अरब wszystkich किस दुनिया या किस जिन्दगी को वो वो कहना कि चाहते हो अरे केना क peng तुम कि पार्भे कर रह रह二 कंट सब्सक्राइब करें जो कि दुबाई के अंदर वो काम सही नहीं किया हां बहुत गलत अगर अगर अभी कोई यह वाला इसकी बाते सुन रहा हो न तो वह अपना हचाच के न दीवार सर में मार चुका हुआ कि क्या बोल रहा है दीन पर आप देखें न को वापस अपनी हिस्ट सब्सक्राइब करें लिए उसको दुबारा बनाकर तो हम दुबार से उसको दावत दे रहे हैं मेरा ख्याल है कि यह अच्छी बात नहीं है आज उन्हों बनाएं कल कोई और बनाएगा यह शुरुआत अच्छी चीज नहीं है मैं तो सोच के हरान हूंँ यह UAE सौधी और अरप को इस Cowboys भी तुम इसलामी हो और उनको इसलाम का गयान देते ही जहां से इसलाम चला जहां से इसलाम बना जहां इसलाम जनमा जहां इसलाम पला वह जगह के लोगों को यह कहते है कि बहिए इसलाम इस तरीके से चलाओ यह हीपोक्रसी की भी सीमा होती है अगर मंदिर बनता तो उससे क्या नुक्सान होता है एक काफर है वो अपनी मर्दी से जीता है सलाम को नुक्सान होता है पाकिस्तान को ऐसे जाहिलों का मुल्क थोड़े न का जाता है इन बाइसाब को देखिए आप काफर के बच्चों में और मुस्लमान के बच्चों में बहुत फरक होता है मुस्लमान का बच्चा जो है जिदर भी जाएगा मुस्लमानी तरीके से जाएगा काफर जाएगा अपने तरीके से और काफर का मौल जब आप लाएंगे तो आप लोग भी मुस्लमानों से आड़कर काफर की तरफ जाना शुरू हो जाएंगे अब मुलाना साब है ठीक हो गया सर दुनिया में मुस्लमानों का नाम है कफार की कोशिश है के मुस्लमानों को दुबा के रखें ठीक है, अब मुस्लमानों को नहीं दबा सकते, वो खुद मिट रहे हैं, इसलिए वो आपना बढ़ाना चाते हैं सर अगर पाकिस्तान में मंदिर बनता तो आपको नहीं लगता कि हमारे नभी ने तो कभी भी नी का कि उस मंदिर को गिरा दो हमारे नभी बागने बुत तोरे थे यह भगवान क्या जलूम है यहाँ पर मंदिर नी बनना चाहिए यहाँ पर मंदिर बनने बाद बताओं आपको आप मुस्लमान है अप मुस्लमान है तो मुस्लमान जब जहाद छोड़ देंगे तो काफर हेवी हो जाएगा आप पर इमरानहा कुमत है इमरानहा ने सबसे पहले यही काम किया जहादों की तजिमों पर पबंदी लगाई पबंदी लगाने का क्या मदबल होता है काफर को हेवी करना अपने उपर काफर को हेवी करना अपने उपर जब मसल्मान जहाद लड़ते हैं तो पूरी दुनिया में मसल्मान कानाम होता है जब मसल्मान को आपügen रखेंगे गया होगा जहाद का गया मिलरा है लेलो जी वो इंडिया वाले जो बुत्वarlien कुछ लोग है खुद कहेंगा ये यह आप दो बुतों से कह रहे हैं वो देखो दुबई में हमारे भुतों बना रहे हैं पाकिस्तान में वो देखो हमारे भुतों खुद बना रहे हैं तुम दिन किसी हिंदों को किसी हिंदों ने कभी यह तो नहीं कहा कि इंडिया में कितनी जाद मज़ेते हैं सर आपको पता है एक बाद बताऊं आपको जीज़ जीज़ आपको बना रहे हैं वो बनाते हैं बनाएं चौदान सो साल पहले सरकार ने फरमाया था एक ऐसा वक्त आएगा रोजार सूल मस्जदें बंद हो जाएंगी काफर की चाल हो ग करते हैं वो देखते हैं पीछे से अडर किया है अडर को फोलो करो हमारा कसूर होता है मुसल्मान का कसूर होता है कि यह बोलते नहीं है आजकाल का मुसल्मान है पूरा है आजकाल का मुसल्मान है इसकी कंडिशन हैं कौन से कंट्री का कौन सा मुसल्मान आपको पता है यह इंटरनेट अप इंटरनेट जो पूरी दूनियों इंटरनेट कमसु Mur solichead क静के की स्पार उल्टा कॉ sound कि यहां इसके ऊपर लिकिए अच्छी बाद करुछ वैपर आपकोई अच्छी बात लिख़ो सकते कि मुसलिमाने इसjas़ग है ऐसे कि कुछ एक सब्सकोर कर fan और इमान मजबूत होने के सबसे बड़ी निशानी यह है कि आप सारी अकलियोतों को उनका बराबर पूरा पूरा हग दो कि आपके आपका अपना मुलग के आप जैसे मर्जी जीना चाहो तो आप जी सकते हो क्या अकलियतों को क्या यहां पर मंदिर बनने से हमारी इमान पर को या सर बढ़ता या कुफार है कफार के कहीं ऐसे मुलग है जिदर अजान देना लाओ नहीं है ठीक है तो अब आप कह रहे हैं कि इदर मंदर बनने से अगर हम उन जैसे होंगे तो हम में उरन में क्या फरक हो मेरे नभी मेरे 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 चोड़ी से बात सुन ले जब मेरे नभी इस तो उन्होंने उस टम की मताबिक त्यारी की कि जब लोग पर्वालों से लड़ते थे व गाड़ी हम टेकनोलोजी से इसी मेंटालिटी से हम टेकनोलोजी से दुनिया से हजारों साल पीछे हैं। कौन सी गाड़ी मेरी बात सुनें 5G, 6G, 7G लोजोगी हमें नहीं पता होगा 5G, 6G, 7G क्या हैं। जनरेशन्स हैं जो के इंडिया ने अचीव कर लिया हैं। अब आप सोच नहीं सकते हैं कि वो 5G क्या चीज़ कर सकती हैं। किलर के लिए नहीं सर्ट प्यार के लिए इखका मेरी बात सूनें कभी यहाद के लिए त्यारोंचे लंए किशमीर उन्हें किशमीर लौन से पुठ setzen किशमीर ना हमेरे साथ होना चाता ना वहां इंडिया के साथ जाना चाता आब तो कहते हैं या हम पाकिसान के साथ रहना वो रहेंगे रहेंगे यार वो हमारे नभी ने दुनिया में आते साथ ही सिर्फ यह सिखाया कि महबत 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 हुंदू एक ओरत जब गली से गुज़रती थे ओपर कुड़ा फैंकते थे आप सल्लाव सल्लम के ओपर एक दिन नहीं फैंका तो मुझे आप एक चीज़ बताईए वो नभी जिस नभी के ओपर एक बुढ़िया कुड़ा डाला करती थी रोजाना और कुछ मुद्द के बाद में वो बुढ़िया बिमार हो गई और कुड़ा उपर से नहीं आया तो आप उसकी तिमारदारी के लिए चले जाते हैं वो तो आप मुसल्मान नहीं हो सकते इसके अलावा यह कभी भी कुछ नहीं सोसते ना यह कभी डेवलोप्मेंट पर बात करते हैं ना कभी साइन्स पर बात करते हैं यह पाकिस्तानी मोस्ली इन ही बातों में उलज़े रहते हैं और इसी के अंदर इनकी सुबह से शाम गुजर जाती है और फिर अगले रोज और वीडियो को भी शेयर कर दिया करो भाई लोग आप लोग अपना खायल रखें आपके लिए पार्ग में इस एड़ेटर वीडियो लात रहे था जाहिंद बंदे मातरम जैशिर राम जैशिर राम जैशिर राम